सत्कार योग प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। साध संगत जी, सबसे पहले दासी सतगुरु निरंकार दातार निरंकारी राजपिता जी साध संगत माँ का शुक्राना करती है, जिनकी अपार कृपा से हमारा ये जीवन का सफ़र आनंद में बीत रहा है। सतगुरु सच्चे पातशाह हमें हर पल समझाते हैं कि बंदे जिसने तुझे इंसान बनाया, इसे भूल गया, इसे जान ना पाया। सतगुरु हमें माया के अंधे कुएं से निकालकर, इस मायापति से जोड़कर हमें इस परम जीवन का लक्ष्य बता रहे हैं कि परम पिता परमात्मा को पाना ही परम लक्ष्य है। साध संगत जी कहते हैं, संतों महापुरुषों का संसारिक जीवन बेशक धन वैभव की चकाचौंध से भरा जीवन ना भी हो, लेकिन उनका प्रभु प्रेम से भरा आध्यात्मिक जीवन अत्यंत समृद्ध होता है, जहां वे अध्यात्म के सबसे ऊंचे शिखर पर विराजमान नजर आते हैं। संत कबीर दास जी तो यहाँ तक कहते हैं कि अब तो जाए चढ़े सिंहासन, मिलबो सारंग पानी, राम कबीरा एक भए हैं, कोई ना सके पहचानी। इसके लिए कहते हैं कि कहीं वे सिंहासन तक पहुंचने के रास्ते में हैं या वे इसके लिए अभी तक कोशिश कर रहे हैं कि लोग राम कबीरा एक भए हैं की अवस्था को मुश्किल जानकर इसकी संभावना को ही समझने के लिए तैयार रह, मुश्किल जानकर इसकी संभावना को समझने के लिए तैयार ही नहीं रहते। लेकिन जबकि संतों महापुरुषों ने तो हमेशा इस ओर ही इशारा किया है कि जिन्हें पूर्ण सतगुरु मिल गया है वे उसी समय बख्शे गए हैं, उनके लिए आत्मा परमात्मा का भेद खत्म हो गया है, वे परमेश्वर से इकमिक हो गए हैं। शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज संपूर्ण अवतार बाणी में फरमाते हैं, कच्चे पक्के अगे जाकर करनी दा फल पावनगे, कहे अवतार गुरु दे बंदे बिल्कुल बख्शे जावनगे।
कर्म फल के बंधन गुरु के प्यारों पर बंधनकारी नहीं है, ये निश्चित रूप से ही बख्शे जाएंगे। स्पष्ट है कि गुरु के सेवकों के लिए राम कबीरा एक होने में देर नहीं होगा, क्योंकि ये दोनों कहीं दूर नहीं हैं। यह रमा हुआ राम अंग संग ही है। गुरु ने एक इशारे से यह अंतर खत्म करके इन्हें एकाकार कर दिया है। मुश्किल यह है कि सतगुरु द्वारा दी गई दिव्य दृष्टि ना होने के कारण इस अवस्था को इंसान पहचान नहीं पाता। इसलिए कबीर दास जी को कोई ना सके पहचानी करना कहना पड़ा। गुरुमुखों के अलावा और किसी के पास इसे पहचानने की नज़र ना होने के कारण संसार इस अवस्था को मुश्किल मानकर मुश्किल मानकर बैठ जाता है। अज्ञानता की जंजीर में बंधे हुए लोग, चाहे राजा हो या फकीर, बंधन मुक्त होने की कल्पना भी नहीं कर पाते। माया की मजबूत जंजीरों में जकड़े ऐसे लोगों के लिए सतगुरु की शरण में आने के अलावा बचाव का कोई उपाय नहीं है, कोई तरीका नहीं है। उनके आवागमन में पड़े रहने की ओर इशारा करते हुए कबीरदास जी कहते हैं, आए हैं सो जाएंगे, राजा रंक फकीर, एक सिंहासन चढ़ी चले, एक बंधे जंजीर। जो भी संसार में आया है उसने एक न एक दिन ये मानव तन छोड़ के यहाँ पर चला जाना है। चाहे वो राजा है, चाहे वो रंक फकीर है, चाहे वो गरीब है, एक सिंहासन पर चढ़कर जाएगा और एक जंजीरों में बंध कर जाएगा। सिंहासन पर चढ़कर तो वही जाएगा जो हमेशा सतगुरु निरंकार दातार के चरणों में अपने आप को रखेगा। भगत अपने आप को दीनहीन जन्म जन्म का अपराधी समझकर हमेशा यही कहता है, मैं तेरी शरण हूँ, मुझे बख्श लो। जो इंसान यह सोचकर चलता है कि मैंने तो जीवन में कोई अपराध किया ही नहीं है, तो परमात्मा से माफ़ी किस बात की मांगूं, उसके लिए माफ़ किए जाने की संभावना भी खत्म हो जाती है। यहाँ एक प्रसंग विचार करने योग्य है। कहती हैं, दो दर्जी थे, दोनों की दुकानें अगल बगल में थी, पास पास में थी। कपड़े सिलकर उन दोनों की गुजारे भर की आय हो जाया करती थी। उनमें से एक को अपने शुभ कर्मों पर बड़ा नाज था। एक कपड़े सिलकर कस्टमर्स को देते समय वह अपने पड़ोसी दर्जी को सुनाते हुए ऊंची आवाज़ में यह जरूर कहता कि मैं कस्टमर्स की कतरन तक वापस कर देता हूँ, हे परमात्मा तू मेरे साथ न्याय करना। दूसरा दर्जी बची हुई कतरनों को जोड़कर कुछ अतिरिक्त आय प्राप्त कर लेता था, कुछ और इनकम प्राप्त कर लेता था। वह हमेशा यही कहता, हे प्रभु मैं गुनाहगार हूँ, तुम्हारी शरण में हूँ, मुझे बख्श लेना, परमात्मा की दरगाह में मुझे बख्श लेना। कहने वाला भी कहने वाला ही बख्शा गया। परम न्यायकारी परमात्मा ने न्याय की बार बार गुहार करने वाले दूसरे दर्जी के जीवन में जगह जगह अहंकार भरे गुनाहों का अंबार भरा हुआ पाया। हम समझ सकते हैं कि अहंकार ही अब तो जाए चढ़े सिंहासन के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट है। इसी अहंकार ने रावण और हिरण्यकश्यप को प्रभु विमुख बनाया। दूसरी ओर जो अहंकार को छोड़ सके वे कोडा राक्षस, सज्जन ठग, गणिका पापन, भूमिया चोर जैसे गुनाहगार होकर भी बख्श दिए गए। इसलिए सतगुरु निराकार के भय में रहना होगा। अतीत को भूलकर वर्तमान को गुरमत के सांचे में ढालना होगा। हम सतगुरु के वचनों के आगे नतमस्तक हो सके तो निश्चित रूप से हमारी अवस्था एक बंधे जंजीर वाली नहीं, एक सिंहासन चढ़ी चले वाली होगी। जिसने इस परम पिता परमात्मा का नाम जप लिया है फिर उसका पार उतारा होना संभव है, फिर उसने सिंहासन पर चढ़कर जाना ही जाना है। लेकिन जो मोह माया के जाल में फंसे रहते हैं फिर उनकी अवस्था ही यही होती है कि वो इस परम पिता परमात्मा को तो पहचान नहीं सकते और फिर वो जन्म मरण के बंधनों में ही पड़े रहते हैं। ऐसे ही एक छोटी सी story भी है कि हम माया में हर समय इतना लिप्त ना हो जाएं कि हम मायापति को ही भूल जाएं। हमने दोनों काम करने हैं, माया भी अपने गुजरान के लिए कमानी है, हमने माया से ही सेवा करनी है संतों की, और माया हमने इतनी लेनी है जिस तरह कबीर दास जी कहते हैं कि साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं तेरा संत भी भूखा ना जाए।
ए दातार, मुझे इतनी माया देना कि जिससे मेरा और मेरे परिवार का गुजारा हो जाए और जो भी संत रूप तेरा इस हमारे घर में प्रवेश करे उसकी भी हम अच्छी तरह से सेवा सत्कार आदर भाव कर सके। ये मेरे दातार इतना हमें देना। इस तरह जो करता है, जो माया में हमेशा लिप्त नहीं रहता, मायापति में लगा रहता है, उसके सारे दुनियावी कार्य भी ये सतगुरु निरंकार दातार रास कर देता है। आओ सजा ले आज को, कल का पता नहीं, कल को तो छोड़िए जनाब, पल का पता नहीं। श्वासों का क्या भरोसा, रुक जाए चलते चलते, जीवन की है जो ज्योति बुझ जाए जलते जलते। इन श्वासों का कोई भरोसा नहीं है कि कितने हमारे श्वास बाकी हैं, ये तो मालिक को पता है। इन श्वासों के रहते हुए हम जितने भी इसकी बंदगी कर सकते हैं, जितने भी ये हम राम नाम की माला इकट्ठी कर सकते हैं, हम इसको इकट्ठा करें। कहते हैं कि जब संतों का संग मिलता है तभी समझ आती है कि माया क्या है और मायापति क्या है। इसी तरह कहती हैं एक सेठ एक सेठ बड़ी मेहनत से काम करते थे। एक दिन उन्होंने अपने मुनीम को बुलाकर कहा, पता करो हमारे पास कितना धन है और कब तक के लिए काफ़ी है। कुछ दिन बाद मुनीम जी हिसाब लेकर आ गए और सेठ जी से बोले, जिस हिसाब से आज हजार आज खर्चा हो रहा है, इस हिसाब से अगर आज से कोई कमाई ना भी हो तो आपकी सात पीढ़ियां खा सकती हैं। सेठ जी हैरान हो गए और पूछा, तब आठवीं पीढ़ी का क्या होगा? सेठ जी सोचने लगे और टेंशन में आ गए। कहने लगे कि मेरी आठवीं पीढ़ी का क्या होगा, सात पीढ़ियों तक का है। फिर सेठ जी बीमार रहने लगे। बहुत उनका इलाज करवाया मगर कुछ फ़र्क नहीं पड़ा। एक दिन सेठ जी का एक दोस्त सेठ जी का हाल चाल पूछने आया। सेठ जी बोले, इतना कमाया है फिर भी आठवीं पीढ़ी के लिए कुछ नहीं है। तो वो दोस्त बोला, एक पंडित जी थोड़ी दूरी पर रहते हैं, अगर उन्हें सुबह का खाना खिलाएं तो आपका रोग ठीक हो जाएगा। अगले ही दिन सेठ जी भोजन लेकर पंडित जी के पास पहुँचे। पंडित जी ने आदर के साथ बिठाया, फिर अपनी पत्नी को आवाज़ दी, सेठ जी खाना लेकर आए हैं। इस पर पंडिताइन बोली, खाना तो कोई दे गया है। पंडित जी ने कहा, सेठ जी आज का खाना तो कोई दे गया है, इसलिए आपका भोजन स्वीकार नहीं कर सकते। हमारा नियम है कि सुबह जो एक समय का खाना पहले दे जाए हम उसे ही स्वीकार करते हैं, मुझे माफ़ करना। सेठ जी बोले, क्या क्या कल के लिए ले आऊँ? पंडित जी बोले, हम कल के लिए आज नहीं सोचते, कल आएगा तो ईश्वर अपने आप भेज देगा। सेठ जी घर की ओर चल पड़े। सोचने लगे, कैसा आदमी है यह, इसे कल की बिल्कुल भी चिंता नहीं है और मैं अपनी आठवीं पीढ़ी को लेकर रो रहा हूँ। सेठ जी की आंखें खुल गई, उन्हें समझ आ गई। सेठ जी सारी चिंता छोड़कर सुख से सेवा सिमरन सत्संग के साथ सतगुरु के चरणों में रहकर अपना जीवन बिताने लगे। उन्हें समझ आ गई कि हमने हम मायापति से जुड़ के रहना है। जब हम मायापति से जुड़ते हैं तो ये हमारी सारी चिंताएं दूर कर देता है, फिर हमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं होती है। चाह गई चिंता मिटी मनवा बेपरवाह, जिनको कछु नहीं चाहिए वे शान के शाह। कहते हैं कि जो संत महात्मा होते हैं इनकी कोई इच्छाएं नहीं होती हैं, इनकी सारी इच्छाएं चिंताएं ये सब ये सतगुरु निरंकार के चरणों में समर्पित हो जाती हैं। फिर ये शहंशाह की तरह अपना जीवन बिताते हैं। जिस तरह कहते हैं कि पेरेंट्स के साए में बच्चे बेफिक्र सोते हैं, इसी तरह जो भगत अपने आप को सतगुरु के चरणों में समर्पित कर देते हैं फिर वो भी बेफिक्र होके सोते हैं। कहते हैं कि जिस जिक्र करेंदे बावरे, जिक्र करेंदे साध, उठ फरीदा जिक्र कर, उठ फरीदा जिक्र कर, तेरी फिक्र करेगा आप। कहते हैं कि जो मूर्ख होते हैं, जो चिंताएं करते हैं, लेकिन जो संत महात्मा होते हैं वो तो जिक्र ही करते हैं, फिर ये अपने आप फिक्र करता है। ये अंतर्यामी है, घट घट वासी है, इसको सब पता है कि कब किसको क्या और कितना देना है। घट घट वासी अंतर्यामी, घट घट की जाननहार, भूत भविष्य वर्तमान दी होंदी है इस अनुसार। इसको सब पता है भूतकाल में क्या हुआ, वर्तमान में क्या हो रहा है, भविष्यत काल में क्या होगा। इसलिए हम सारी चिंताएं इसके ऊपर छोड़कर हम इसका निरंकार का सिमरन करें। राम नाम की जितनी भी माला इकट्ठी कर सकते हैं इसको इकट्ठा करें। खाओ खर्चो रल मिल भाई, तोट ना आवे वतो जाई। ये राम नाम रूपी खजाना जितना जितना हम खर्च करते चले जाते हैं उतना उतना ये बढ़ता चला जाता है। और दुनियावी खजाना जितना जितना हम खर्च करते हैं उतना उतना घटता चला जाता है। अब सतगुरु ने हमें विवेक बुद्धि बख्शी है, अब हमें पता है कि क्या हमने इकट्ठा करना है और क्या हमने इकट्ठा नहीं करना है, किसके साथ जुड़ना है और किसके साथ नहीं जुड़ना है। जब मालिक ने हमें विवेक बुद्धि बख्शी है फिर हम जानकर भी ऐसे कर्म ना करें कि जिससे हमारा पार उतारा होने वाला नहीं है, जिससे हमें कुछ प्राप्त होने वाला नहीं है। हम वही काम करें जिससे हमें कुछ प्राप्त होने वाला है।
जिस तरह कहते हैं कि पानी में जब हम मधानी मारते हैं तो कुछ भी हाथ नहीं आता, लेकिन हम जब दूध में, हम दही में मधानी लगाते हैं तो मक्खन निकल आता है। इसी तरह जब हमें पता है कि मायापति से जुड़ने में ही हमें सेवा सिमरन सत्संग का आनंद मिल सकता है और यही राम नाम रूपी धन हमारे साथ जाने वाला है, तो फिर हम इसी को ही इकट्ठा करें जो राम नाम की माला हमारे साथ जानी है। राम, राम रतन धन जिसके पास वही सच्चा धनवान है। साध संगत जी, इसी तरह दासी को भी आशीर्वाद देना कि हम इसी तरह सतगुरु के चरणों में, निरंकार के चरणों में, साध संगत माँ के चरणों में आशीर्वाद लेते रहे और अंतिम श्वासों तक अपनी सतगुरु के चरणों में तोड़ निभा पाएँ। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.